दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, अगर आपको ये वीडियो पसंद नहीं आई तो सिंपल से वीडियो को डिसलाइक कर देना, ठीक है, क्योंकि इस वीडियो से आपको तीन चीज़ें सीखने को मिलेगी। सबसे पहली बात कि मार्केट में जो मोमेंटम आता है, तो चाहे अप साइड का मोमेंटम हो चाहे डाउन साइड का मोमेंटम है, तो मार्केट का जो मोमेंटम आने वाला है तो आप उसे आइडेंटिफिकेशन नहीं कर पाते, यानी कि मार्केट में मोमेंटम आ जाता है उसके बाद आप यहाँ पर एंट्री करते हो। तो मोमेंटम आने से पहले आप यहाँ पर एंट्री कैसे करोगे और कैसे आप आइडेंटिफिकेशन करोगे मार्केट में कहाँ पर मोमेंटम आने वाला है, मार्केट में अप साइड में मोमेंटम आने वाला है या फिर डाउन साइड में मोमेंटम आना है। सिंपल सा वीडियो होने वाला है, आप इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। दूसरा, मार्केट का जो fake breakout होता है, इस वीडियो से आपको वो भी समझ में आएगा कि मार्केट का जो fake breakout होता है उसे किस तरह से आप आइडेंटिफिकेशन करोगे। काफ़ी बार मार्केट क्या करता है कि fake breakout दे देता है, सारे बायर्स को एंट्री दिला देता है, सारे सेलर को एंट्री दिला देता है, मार्केट फिर से अपना ट्रेंड कंटिन्यू करके मार्केट रिवर्स हो जाता है। किस तरह से आप यहाँ पर आइडेंटिफिकेशन करके मार्केट को fake breakout को भी आप आइडेंटिफिकेशन करोगे। तीसरी चीज़, मार्केट में ट्रेंड लाइन, सपोर्ट और रेजिस्टेंस, ये तो कॉमन है, ये तो कोई भी बता देगा, लेकिन काफ़ी बार मार्केट में सपोर्ट रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन काम करती है और आपको इससे आइडेंटिफिकेशन करते आना चाहिए। बिकॉज ऑफ मार्केट का जो मोमेंटम आता है ना, इन्हीं सब चीज़ों से मार्केट में मोमेंटम आता है। अगर इन सब चीज़ों का अगर आप इग्नोर करोगे तो मार्केट का आप मोमेंटम मिस कर दोगे। तो सबसे पहली बात, तो मार्केट में एक बात आपको हमेशा ध्यान में रखनी होगी, अगर आपको एंट्री करनी है तो मार्केट का मोमेंटम आने से पहले आपको एंट्री करनी होगी। एंट्री कहाँ पर करनी होगी? प्रॉपर सेटअप बनना चाहिए। काफ़ी लोग क्या होता है कि सपोर्ट बना लेते, सॉरी एक उन लोगों ने क्या किया कि एक सेटअप बना लिया कि मार्केट में यहाँ से मोमेंटम आएगा, लेकिन उन्हें कॉन्फिडेंस नहीं आता कि मार्केट में यहाँ से मोमेंटम आएगा कि नहीं आएगा, नहीं आएगा तो हमारा लॉस हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर आप ये वीडियो देखोगे तो आपको कॉन्फिडेंस आएगा कि किस तरह से मार्केट का मोमेंटम आएगा और आप इसे कैचअप कर पाओगे। चलिए, तो सबसे पहले इस वीडियो को शुरू करते हैं। अभी अपनी स्क्रीन को मैं शेयर करता हूँ और आपको अच्छे से समझाता हूँ किस तरह से आप मार्केट के मोमेंटम को कैचअप कर पाओगे। तो सिंपल सा वीडियो होने वाला है, वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको स्क्रीन शेयर कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि यहाँ पर यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि सैटरडे संडे अपना मार्केट बंद होता है। तो यहाँ पर मैंने सिंपल सा क्रिप्टो मार्केट में ट्रेडिंग किया था। तो सिंपल यहाँ पर मैं आपको दिखाने के लिए कि किस तरह से मार्केट में fake breakout, मोमेंटम कब आएगा, ये सब चीज़ें मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ। कुछ भी यहाँ पर डिफरेंस नहीं होता क्रिप्टो मार्केट, इंडियन मार्केट। यहाँ पर बिटकॉइन में मैंने करके करके दिखाया है। तो यहाँ पर आपने बैंक निफ्टी, निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स जिस तरह से रहता है, यहाँ पर बिटकॉइन रहता है। सिंपल सा वीडियो है, कुछ भी यहाँ पर डिफरेंस नहीं होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मार्केट में ऊपर से एक ट्रेंड लाइन आ रही थी, ये बड़े फ्रेम की ट्रेंड लाइन है। तो आपको एक बात हमेशा ध्यान में रखनी होगी कि मार्केट में एक जो बड़ा सा टाइम फ्रेम लगा लेना है, फोर आवर्स का टाइम फ्रेम, चाहे वन आवर्स का टाइम फ्रेम या वन डे का टाइम फ्रेम, अगर कोई ट्रेंड लाइन बन रही तो बिल्कुल उसे ड्रॉ कर लेना, बिल्कुल उसे ड्रॉ कर लेना। काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है ये वाला पॉइंट, काफ़ी लोग इसे मिस कर देते, छोटे छोटे पॉइंट पर मार्केट में ट्रेंड लाइन बनाते, छोटे टाइम फ्रेम की ट्रेंड लाइन मार्केट काम करता है, लेकिन बड़े टाइम फ्रेम पे अगर मार्केट में ट्रेंड लाइन बनाओगे तो अच्छे से काम करेगी। बिल्कुल नाइन्टी परसेंट वो ट्रेंड लाइन काम करेगी, ठीक है। तो यहाँ पर एक ऊपर से एक ट्रेंड लाइन आ रही थी और मार्केट ने यहाँ पर देख सकते हो आप एक रेजिस्टेंस बना रहा था, काफ़ी समय से एक बड़ा रेजिस्टेंस बन रहा था, इसका बिल्कुल breakout नहीं आ रहा था। मार्केट ने इसका breakout दिया, ऊपर की तरफ गया और ऊपर यहाँ पर एक जो ट्रेंड लाइन आ रही थी बड़े टाइम फ्रेम पे, उसका सपोर्ट लेकर मार्केट फिर से नीचे आने लग गया। एक पुल बैक देके मार्केट ने इसका breakout दिया। क्या यहाँ पर आपको बाय कर लेना है? ये ट्रेंड लाइन का breakout आया तो यहाँ पर आपको बाय करना है? बिल्कुल नहीं, यहाँ पर बिल्कुल आपको बाय नहीं करना है। बाय मार्केट में कब करना है? जब इस ट्रेंड लाइन का breakout आके ऊपर मार्केट सस्टेन कर जाए, यानी कि यहाँ पर एक रेड कैंडल अगर बनी है तो ऊपर अगले वाली कैंडल ग्रीन बनेगी तो ऊपर की तरफ हम एंट्री कर सकते हैं जब उसका सस्टेन कर जाएगा इस ट्रेंड लाइन की, क्योंकि बड़े फ्रेम के ट्रेंड लाइन है तो यहाँ पर मार्केट ऊपर की तरफ जा सकता है। लेकिन मार्केट कब ऊपर जाएगा? जब ऊपर सस्टेन हो जाएगा। तो यहाँ पर सेलर ने क्या किया, सेलर हैवी हो गए और मार्केट को नीचे गिरा दिया, मार्केट को नीचे गिरा दिया। तो काफ़ी लोगों को क्या लग रहा था कि मार्केट में सेलर आ चुके हैं और मार्केट यहाँ से अभी नीचे चला जाएगा, काफ़ी बड़ा सा मोमेंटम आ सकता है। तो काफ़ी लोगों ने यहाँ पर एंट्री कर ली। तो इन लोगों ने एंट्री तो कर ली, इन लोगों के टॉप लॉस कहाँ पर रहेंगे? इन लोगों के टॉप लॉस यहाँ पर रहेंगे, यहाँ पर रहेंगे। सारे लोगों ने टॉप लॉस लगा ली, एंट्री कर ली, मार्केट अभी fake breakout देकर नीचे की तरफ आ जाएगा। लेकिन मार्केट जो आपको दिखाता है वो कभी नहीं करता, मार्केट जो आपको दिखाता है वो कभी नहीं करता। मार्केट आपके अपोजिट डायरेक्शन में काम करता है, क्योंकि अगर आपको मालूम है कि मार्केट इस डायरेक्शन में जाने वाला है तो सारे लोग पैसे उस तरह से कमा लेंगे, लेकिन मार्केट उस तरह से बिल्कुल काम नहीं करता। मार्केट आपके जो दिखाता है उस तरह से, यानी कि मार्केट में जो दिख रहा है वो बिल्कुल नहीं होता और जो नहीं दिख रहा है वो, वो उस तरह से मार्केट में काम किया जाता है। ऑप्शन सेलर मार्केट को हैंडल करते हैं तो उसी तरह से मार्केट में मोमेंटम आता है। तो सबसे बड़ी बात, तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि यहाँ पर एक सपोर्ट रेजिस्टेंस बन रहा था इस वाले पॉइंट का और मार्केट ने इसे बनाया अभी, यहाँ पर सपोर्ट बन रहा था तो मार्केट ने बनाया इसे अभी इस वाले पॉइंट पर रेजिस्टेंस। तो इस वाले पॉइंट का रेजिस्टेंस का breakout आया था और ऊपर सस्टेन कर गया, सस्टेन कर गया। इसका मतलब कि यहाँ पर ये जो रेड कैंडल बनी थी ना, रेड कैंडल, इसके ऊपर मार्केट ने ग्रीन कैंडल बनाई, तो यहाँ पर हमें कंफर्मेशन मिल गया। यहाँ पर हमें सपोर्ट रेजिस्टेंस का breakout आ गया, ऊपर से ट्रेंड लाइन का यहाँ पर फिर breakout, और यहाँ पर सेलर की एंट्री भी हमें समझ में आ गई। तो सिंपल सा हमारी यहाँ पर एक एंट्री बन गई इस वाले पॉइंट पर। तो यहाँ से हमारा टारगेट आ गया जो मार्केट ने हाई बनाया, breakout fake breakout देकर मार्केट ने जो हाई बनाया वहाँ पर अपना फर्स्ट टारगेट यहाँ पर रखेंगे, बिल्कुल उसी पॉइंट पर अपना टारगेट रखेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि मार्केट में अभी भी मोमेंटम आना शुरू हो गया, क्योंकि मार्केट में मोमेंटम आता है ना, क्योंकि यहाँ पर सेलर ने सारे लोगों ने अपने टॉप लॉस लगाए, उन लोगों के टॉप लॉस हिट होंगे ना, काफ़ी तेज़ी से मोमेंटम आता है, ठीक है। मार्केट में जो मोमेंटम आता है ना काफ़ी तेज़ी से आता है, उन लोगों के टॉप लॉस हिट होंगे, क्योंकि मार्केट ने क्या दिखाया कि सेलर की एंट्री यहाँ पर कर दी, सारे सेलर की एंट्री यहाँ पर कर दी और मार्केट जो अपना मोमेंटम है उसे कंटिन्यू करेगा ऊपर की तरफ। देख लेना यहाँ पर आप, इसे वीडियो को मैं कंटिन्यू करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि मार्केट में किस तरह से मोमेंटम आता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो अपनी एंट्री यहाँ पर बन गई और मार्केट में आपने यहाँ पर टारगेट लगा लिया। तो सिंपल सा आपने यहाँ पर टारगेट लगा लिया। अभी देखते हैं मार्केट में किस तरह से मोमेंटम आता है।
तो थोड़ी देर वेट करते हैं। और दूसरी चीज़ यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने, ठीक है, ये तो रिकॉर्डिंग स्क्रीन है, इस पे इसके ऊपर कोई ज़्यादा ध्यान नहीं देता, लेकिन एक बात आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो मैं रिकॉर्डिंग कर रहा था नाइट के टाइम पे, यानी कि रात के टाइम पे मैं इसे रिकॉर्डिंग कर रहा था, तो यहाँ पर मैं वहाँ पर रिकॉर्डिंग नहीं कर पाया, मतलब कि वॉइस ओवर नहीं कर पाया, सिंपल सा मैंने रिकॉर्डिंग कर दिया। और यहाँ पर मैंने दिखाने के लिए यहाँ पर आपको ये पोजीशन लगा दी, पोजीशन उसे बोलते हैं ना कि अप ट्रेंड में अगर आ रहा हो तो एक इस तरह से पोजीशन लगाई थी। तो सिंपल मैंने लगा दिया था कि मैं सुबह में जब वॉइस ओवर करूंगा तो आपको अच्छे से समझा पाऊंगा किस तरह से आप यहाँ पर एंट्री कर पाते हो। तो सिंपल यहाँ पर मैंने अभी वॉइस ओवर कर रहा हूँ और अभी आपको यहाँ पर दिखाने के लिए कि किस तरह से मार्केट में मोमेंटम आता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मोमेंटम आना शुरू हो गया। तो मार्केट का जो fake breakout आया ना, उसे आइडेंटिफिकेशन करना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। और यहाँ पर सारे लोगों के टॉप लॉस आएंगे तो तेज़ी से मोमेंटम बिल्कुल आएगा मार्केट में, ठीक है, बिल्कुल मार्केट में मोमेंटम आएगा। इस तरह से अगर आप ट्रेडिंग करोगे तो आपको Profitable Trader बनने से कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसे मैंने थोड़ा जूम आउट कर दिया और यहाँ पर आप ट्रेंड लाइन देख सकते हो। ये जो ट्रेंड लाइन आ रही थी ना, ये बड़े टाइम फ्रेम की ट्रेंड लाइन थी। तो मैंने इसे सबसे पहले बड़े टाइम फ्रेम पे इसे ट्रेंड लाइन को ड्रॉ कर लिया था कि मार्केट इसका सपोर्ट लेगा। बिल्कुल मार्केट ने सपोर्ट लिया था, सपोर्ट लेकर नीचे आया, इसका fake breakout भी दिया, तो फिर एक breakout को हमने बिल्कुल बाय नहीं किया। तो मार्केट में फिर से मार्केट ने सेलर को एंट्री दिलाई और अपना ट्रेंड कंटिन्यू कर रहा है। तो इस तरह से अगर आप मार्केट में एंट्री करोगे तो आपको प्रॉफिट होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएंगे, ठीक है। हाँ, ये बात अगर आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस पे अगर आप काम नहीं करोगे तो बिल्कुल आप यहाँ पर मिस कर दोगे बड़ा सा मोमेंटम। तो इस मोमेंटम को हम मिस नहीं करना चाहते, तो हमने यहाँ पर एंट्री बना ली थी इस वाले पॉइंट पर, क्योंकि हमें पता है कि मार्केट में मोमेंटम आने वाला है। तो इस पॉइंट पर हमें एंट्री करने से कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमें 90% गारंटी के मार्केट में मोमेंटम आने वाला है। तो एंट्री करने के लिए कोई रीज़न हमारे पास 2-3 रीज़न आ गए थे, तो सिंपल हमने यहाँ पर एंट्री बना ली थी, ठीक है। और सिंपल यहाँ पर टॉप लॉस को यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर लगा दिया था। अभी मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा, टॉप लॉस को कॉस्ट टू कॉस्ट यहाँ पर ट्रेड कर लेंगे और ऊपर की तरफ जितना मार्केट जाएगा वहाँ पर हम अपना प्रॉफिट बुक करते हुए नजर बुक करेंगे और आप ट्रेड करोगे टॉप लॉस को, ठीक है। अभी मार्केट में मोमेंटम आ चुका है, बिल्कुल ट्रेंड लाइन के ऊपर अभी मार्केट है। यहाँ पर आप देख सकते हो ट्रेंड लाइन के ऊपर अभी इसका breakout आ रहा है। तो यहाँ पर हमने जो ट्रे ऊपर की तरफ जो लाइन बनाई ना, उस लाइन का बनाने का रीज़न सिंपल सा था कि मार्केट में जो fake breakout आया था उस पॉइंट से मार्केट रिवर्स हुआ, तो हो सकता है वहाँ से फिर से मार्केट रिवर्स हो जाए, तो वहाँ पर हमने एंट्री बना ली, सिंपल सा, ठीक है। तो यहाँ पर अभी एंट्री बन रही है, मोमेंटम आ रहा है, तो सिंपल इसे अभी कंटिन्यू देखते हैं, ठीक है। सिंपल एक ओके ओके आने दो, अभी एंट्री आ रही है, ओके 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 अभी भी आ रही है, मोमेंटम अभी भी आ रहा है, कोई टेंशन नहीं।
हाँ, ये ये देखो, ये कुछ यहाँ पर मैंने एंट्री, मतलब कि आप ये मत समझना कि आप ये पेपर ट्रेडिंग में कर रहे हो और आप ये इस तरह से दिखा रहे हो। देखो मैंने मोमेंटम में इसे क्या, ये इस तरह से अगर मैंने आ, आपको नहीं दिखाया होता तो यहाँ पर आपको पता नहीं चलता कि मार्केट में किस तरह से पैसा बनता है। तो यहाँ पर सिंपल मैंने पेपर ट्रेडिंग में इसे ऑर्डर को लगा दिया था और मैंने सिंपल सा यहाँ पर एक टॉप लॉस और टारगेट लगा दिया था। इसे देखकर कोई आइडेंटिफिकेशन मत करना, कोई जज मत करना, ठीक है, ठीक है। और यहाँ पर एक गलती हो गई थी, यहाँ पर एक गलती हो गई थी, तो सब पहली गलती बता देता हूँ कि गलती क्या हुई थी। तो मार्केट में जो ये जो मार्केट ने हाई बनाया था ना, ये हाई, तो इस हाई का मैंने बिल्कुल टारगेट रखना चाहिए था, लेकिन टारगेट क्या किया कि यहाँ पर ऊपर की तरफ मैंने टारगेट रख लिया, थोड़ा ऊपर की तरफ। इसकी वजह से मुझे थोड़ा पंद्रह मिनट के लिए मार्केट में फिर से टाइम वेट करना पड़ा। फिर से मार्केट में मार्केट में फिर से यहाँ पर थोड़ा सा पुल बैक आया, रेड कैंडल बनी, फिर red green red green candle बनी, उसके बाद हमारा मोमेंटम कैचअप हुआ। लेकिन अगर मैंने सिंपल सा यहाँ पर ये जो हाई बना था इसी का अगर मैंने टारगेट यहाँ पर रख लिया होगा, दो दो तीन पॉइंट का टारगेट ऊपर का रख लिया था, तो ये गलती बिल्कुल मत करना आप भी, क्योंकि यहाँ पर सेलर का पॉइंट था, ठीक है, ये सेलर का पॉइंट था, तो मार्केट में फिर से सेलर अपनी एंट्री कर रहे थे। तो इस तरह से मार्केट में आप देख सकते हो एंट्री और एग्जिट आप किस तरह से करोगे, कहाँ पर आप अपनी एग्जिट करोगे, कहाँ पर आप अपनी एंट्री करोगे। इस तरह से अगर आप मार्केट में आ, काम करोगे तो आपको हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट होने की गारंटी है। और सेटअप पे आपको भरोसा होना चाहिए, आप जो भी सेटअप बनाते हो ना उस पर आपको भरोसा होना चाहिए कि मार्केट में उस पॉइंट से मोमेंटम आ सकता है। और मार्केट का fake breakout और फेक fake breakout को आप किस तरह से आइडेंटिफिकेशन करोगे, किस तरह से आप यहाँ पर अपना मोमेंटम को कैचअप करोगे, ठीक है। अगर आपको सच में अगर आपको ट्रेनिंग सीखनी है तो आपको मार्केट को टाइम देना होगा, ठीक है, मार्केट को टाइम देना होगा। आप मार्केट साइकोलॉजी से चलता है, ठीक है। यहाँ पर आप जिस तरह से समझ रहे हो कि मार्केट में अभी मोमेंटम आ जाएगा ऊपर की तरफ, तो सेलर क्या सोच रहे होंगे कि मार्केट को यहाँ तक आने दो, उसके बाद इस पॉइंट से इसे गिरा देंगे। तो मार्केट में क्या करना है, प्रॉफिट को बुक करते हुए जाना है, मार्केट में प्रॉफिट को बुक करते हुए जाना है कि यहाँ तक आएगा तो हमारा प्रॉफिट बुक होना चाहिए। और इसके ऊपर हम यहाँ पर इसके ऊपर अगर और निकलेगा, यानी कि यहाँ पर एक जो लाइन ऊपर की तरफ जो सपोर्ट रेजिस्टेंस बना रहा है, तो इसके ऊपर अगर और मार्केट निकलेगा तो यहाँ पर फिर से हम अपनी एंट्री बना सकते हैं, लेकिन प्रॉफिट को बुक करके आप अपनी एंट्री फिर से कर सकते हो, ठीक है। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, और आपको ओ I data के बारे में तो ये तो हो गया अपना सपोर्ट रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन वगैरह सब कुछ आपने देख लिया। लेकिन आपको एक वीडियो बताता हूँ, अभी हमने यहाँ पर बताया है, तो यहाँ पर मैं आपको एंड की स्क्रीन पे भी आपको दिखाई देगा, डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा। वहाँ पर आप ओ आई डाटा को देखकर आप किस तरह से एंट्री करोगे, ओ आई डाटा को अगर आप देखकर और सपोर्ट और रेजिस्टेंस बना के अगर आप एंट्री करोगे तो आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी की Profitable Trader बनने से कोई नहीं रोक सकता। इस वीडियो को और उस वीडियो को, दोनों वीडियो को आप देख लेना, आपको अच्छे से मार्केट को आइडेंटिफिकेशन करना सीख जाओगे, ठीक है। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना और अच्छा सा कमेंट कर देना, जो भी आपको अच्छा सा कमेंट लगे तो वो आप कर देना, ठीक है। चलिए इस वीडियो को यहीं पर अभी एंड करते हैं, और अगर आपको और भी कुछ इन्फॉर्मेशन वीडियो लगेगी तो मैं वीडियो बिल्कुल अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर दूंगा किस तरह से मार्केट में काम किया जाता है, ठीक है।